आज हम बनाएंगे चिकन बटर फ्राई रेसिपी। इस रेसिपी को बनाना भी बहुत आसान है और ये खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगती है। चिकन बटर फ्राई रेसिपी banane ke liye चलिए देखते हैं हमें किन किन सामग्रियों की ज़रूरत है।
नमस्कार दोस्तों, मैं Ruchi Verma, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे।
फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन की बटन दबाइए, जिससे आने वाले हमारे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चिकन बटर फ्राई रेसिपी banane ke liye हमने ढाई सौ ग्राम चिकन लिया, इसे हमने अच्छे से साफ़ कर लिया है। सात से आठ लाल मिर्च, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का, एक छोटा चम्मच जीरा, दस से बारह काली मिर्च, एक बड़ी इलायची, मीडियम साइज़ में कटा हुआ एक छोटा प्याज, एक चम्मच खड़ी धनिया, दस से बारह कलियां लहसुन की। इन सभी मसालों का हम पेस्ट तैयार कर लेंगे। एक बड़ा आलू, इसे हमने छील लिया है। आलू को हम चिप्स कटर की सहायता से या फिर हम चाकू की सहायता से इसके गोल गोल हम चिप्स काट लेंगे। आलू की चिप्स हमें बहुत ज़्यादा ना मोटी काटनी और ना बहुत ज़्यादा पतली काटनी है, इसे हमें बिल्कुल मीडियम साइज़ में काटना है। इसे हम कई बार साफ पानी से अच्छे से धुल लेंगे और इसे पानी में डुबा के रख देंगे, जिससे ये काली ना पड़े। मसाले का हमने पेस्ट तैयार कर लिया है। मसाले को आप सूखा भी पीस सकते हैं या इसमें थोड़ा सा पानी डाल के भी आप पीस सकते हैं। ढाई सौ ग्राम हमने चिकन लिया है। चिकन के हमने मीडियम साइज़ में पीस कट कर लिए हैं। अब इसमें दो चम्मच हम दही डालेंगे, बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब इसमें मसाले का हम पेस्ट डाल देंगे, नमक स्वाद अनुसार, तीन चम्मच कॉर्नफ्लोर। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो आप इसमें तीन चम्मच मैदा भी डाल सकते हैं। इन सभी मसालों को हम चिकन में अच्छे से मिला लेंगे। सभी मसाले अच्छे से चिकन में मिल चुके हैं। इसे हम आधे घंटे के लिए ढककर रख देंगे। आधे घंटे के बाद अब इसमें आधा चम्मच हम हल्दी पाउडर डालेंगे और इसे हम अच्छे से हम मिला लेंगे। हल्दी पाउडर डालने से ये रेसिपी देखने में बहुत ही खूबसूरत लगती है। अब इसमें हम आधा नींबू का रस डाल देंगे। नींबू के रस को हम चिकन में अच्छे से मिला लेंगे। ध्यान रखिएगा, नींबू का रस हमें सबसे पहले नहीं मिलाना, हमें इसे सबसे लास्ट में ही मिलाना है। अब हम एक छोटी कटोरी लेंगे, इसमें दो चम्मच हम कॉर्नफ्लोर डालेंगे। कॉर्नफ्लोर दो चम्मच की जगह आप तीन चम्मच भी कर सकते हैं। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल के इसका हम घोल तैयार कर लेंगे।
कॉर्नफ्लोर का घोल तैयार हो चुका है। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें इस तरीके की टूथपिक का यूज़ करना है। ये मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाती है। अब हम आलू की चिप्स को लेंगे और इस चिप्स को हम कॉर्नफ्लोर के घोल में डालेंगे। इस आलू की चिप्स को हमें कॉर्नफ्लोर के घोल में अच्छे से डुबा लेना है, जिससे दोनों साइडों से अच्छे से डूब जाए।
मसाले में लिपटा हुआ अब हम एक चिकन का पीस लेंगे। इस चिकन पीस को हमने जो कॉर्नफ्लोर में आलू डुबा के रखा था, इसे हम बीच में इस तरीके से चिकन को रखेंगे। आलू को हम चिकन को बीच में रखकर दोनों साइडों से अच्छे से मोड़ देंगे। अब हमने जो टूथपिक ली थी, उस टूथपिक को आलू और चिकन के बीच में इस तरीके से इसे फंसाएंगे। ये टूथपिक चिकन में बड़ी ही आराम से लग जाती है, इसे लगाने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। इसी तरीके से हम अपनी सभी चिकन बटर फ्राई रेसिपी बना लेंगे। आपको हम एक दूसरी चिकन बटर फ्राई रेसिपी बनाकर दिखाते हैं। आलू की हमने पीस ली, इस पीस को हम अच्छे से कॉर्नफ्लोर में डुबा देंगे। अब मसाले में लिपटा हुआ अब हम चिकन के पीस को लेंगे। इस चिकन के पीस को हम आलू पे रखेंगे। आलू को हम इस तरीके से बीच से फोल्ड कर देंगे और इसमें हम टूथपिक को लगा देंगे। इसी तरीके से बाकी सभी हम चिकन बटर फ्राई रेसिपी बना लेंगे। फ्रेंड, इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तेल को गर्म होने के लिए हमने पहले ही रख दिया था, तेल अच्छे से गर्म हो चुका है।
चिकन को हम बिल्कुल धीमी आंच में पकाएंगे। अब इसमें एक एक करके सभी चिकन पीस को हम डाल देंगे। सभी पीसों को हमें एक साथ नहीं डालना है।
चिकन बटर फ्राई रेसिपी को तेल में डालने के बाद इसे हमें बार बार चलाना नहीं है।
इसे पकते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं। अब इसे एक बार हम अच्छे से पलट देंगे और इसे उलट पलट के पकाएंगे।
चिकन बटर फ्राई रेसिपी को हल्का सुनहरा कलर आने तक इसे हमें पकाना है।
इसे फ्राई करते हुए छः से सात मिनट हो चुके हैं। ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन होकर फ्राई हो चुके हैं। अब इसे हम निकाल लेंगे। इसे निकालने के बाद थोड़ी देर चम्मच में इसे इस तरीके से रखेंगे जिससे इसका एक्स्ट्रा तेल सारा छन जाए।
स्वादिष्ट कुरकुरी चिकन बटर फ्राई रेसिपी fry होकर तैयार है। इसी तरीके से बाकी अपनी सभी हम चिकन बटर फ्राई रेसिपी को फ्राई कर लेंगे। इस रेसिपी को हमें बिल्कुल स्लो आंच में ही पकाना, इसे हमें तेज आंच में नहीं पकाना है।
बहुत ही स्वादिष्ट हमारी चिकन रेसिपी बनकर तैयार है।
चिकन से आपको हम टूथपिक निकाल कर दिखाते हैं। टूथपिक चिकन से बहुत ही आसानी से निकल जाती है, इसे निकालने में हमें कोई परेशानी नहीं होती है। इस रेसिपी में चिकन और आलू का स्वाद बहुत ही टेस्टी लगता है और इस रेसिपी को बनाना भी बहुत आसान होता है। आप इसे किसी भी खट्टी मीठी चटनी के साथ या आप इसे दही के साथ खाइए, ये बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। फ्रेंड्स, आपको हमारे वीडियो कैसे लगते हैं प्लीज़ आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं आपसे आने वाली अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।